लंबे समय से बागेश्वर धाम सरकार उर्फ धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री मीडिया में छाए हुए हैं। इनमें विवाद भी शामिल है, लेकिन इस बार उनके भाई ने एक नया ही बखेड़ा खड़ा कर दिया है। एक दलित युवक की बारात में नशा करके तमंचे से दहशत फैलाने के मामले में उनके भाई पर पुलिस ने FIR दर्ज की है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होने के बाद बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री के भाई शालिग्राम गर्ग पर Bamitha Police ने FIR दर्ज की है। शालिग्राम गर्ग पर आरोप है कि उन्होंने एक दलित युवक की बारात में नशे में उत्पात मचाया है। यही नहीं, तमंचा लहराकर जान से मारने की धमकी भी दी है। उन्होंने फायरिंग करके बारात रोकने की कोशिश भी की थी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार मामला तूल पकड़ने पर पुलिस एक्टिव हुई और अब Bamitha Police ने भारतीय दंड संहिता IPC की धारा दो सौ चौरानवे, तीन सौ तेईस, पाँच सौ छह, चार सौ सत्ताईस के साथ साथ SC-ST अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया है। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया कि गड़ा गाँव में किसी अहिरवार परिवार में शादी थी। धीरेन्द्र शास्त्री के छोटे भाई शालिग्राम गर्ग ने उत्पात मचाया था। उस पर महिलाओं के साथ भी बदतमीजी करने के आरोप लगे हैं। मामला 11 फरवरी का है, लेकिन जब वीडियो वायरल हुआ तो पुलिस एक्टिव हुई। उनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस की टीम दबिश दे रही है। हालाँकि अभी तक गिरफ्तारी नहीं हो सकी है। धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री बागेश्वर धाम मंदिर के मुख्य पुजारी हैं। यह मंदिर मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के गड़ा गाँव में स्थित है। 26 वर्षीय धर्मगुरु लंबे समय से मीडिया और राजनीति के केंद्र में बने हुए हैं। बता दें कि 18 फरवरी को ही मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बागेश्वर धाम में धार्मिक गुरु धीरेन्द्र शास्त्री द्वारा आयोजित सामूहिक विवाह समारोह में 125 जोड़ों को आशीर्वाद दिया था। शास्त्री भारत को हिंदू राष्ट्र में बदलने के लिए प्रार्थना करने के लिए एक यज्ञ भी आयोजित कर रहे थे। इस हफ्ते की शुरुआत में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी छतरपुर जिले के गड़ा गाँव में स्थित बागेश्वर धाम का दौरा किया था और 26 वर्षीय धार्मिक नेता से मुलाकात की थी। शिवराज सिंह चौहान ने अपनी यात्रा के दौरान कहा था कि उनके मन में साधुओं के प्रति अपार सम्मान है और वंचित पृष्ठभूमि के जोड़ों के लिए आयोजित सामूहिक विवाह समारोह से उन्हें खुशी हुई। प्रदेश भाजपा प्रमुख बीडी शर्मा भी समारोह में शामिल हुए थे। Asal news bureau report.